नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। ज़िंदगी की रोशनी में जो सभासद फ़ीस रखी है पाँच सौ रुपये, तो इस तरीके से जो पाँच सौ रुपये देकर लोग जुड़ते हैं तो उस पैसे का और जो लोग डोनेशन के रूप में भी ज़िंदगी की रोशनी को मदद करते हैं तो इस पैसे के मतलब किस तरीके से हम इस्तेमाल करते हैं, जिस ज़रूरतमंद लोगों को हम मदद करते हैं, तो उनका थोड़ा बहुत जानकारी मैं आपको देने की कोशिश करता हूँ। हर महीने जो हम एक्टिविटीज़ करते हैं, जो भी मतलब सारी चीज़ें हम करते हैं, वो जितना हो सके मैं सारे लोगों के सामने कहना चाहता हूँ, क्योंकि आपने ये पैसे दिए तो कहीं ना कहीं आपको मतलब पता चले कि हम क्या क्या काम कर रहे हैं। तो शुरुआत में मैं आपको अब बताता हूँ कि ज़िंदगी की रोशनी में अब तक मतलब कितने लोग जुड़े हैं इस संस्था में, और इसके साथ साथ जनवरी के महीने में हमने क्या क्या काम करने की मतलब कोशिश करी। तो अब तक ज़िंदगी की रोशनी में ऑफिशियल जो मेंबर है वो 200 है, और उसमें से 90 लोग ऐसे हैं दोस्तों जिन्होंने संस्था के लिए मदद किया, बाद में बाकी उन्होंने कुछ भी अपने लिए नहीं लिया। उन्होंने कहा कि किसी मतलब अच्छे काम के लिए वो लोग डोनेट कर रहे, तो आपका मतलब बहुत बहुत मतलब सच में धन्यवाद। उसके साथ साथ पास्ट लाइफ रिग्रेशन के ऑडियोज़ और ज़िंदगी की रोशनी में जो लोग जुड़ते हैं, किताबें, मेडिटेशन के ऑडियोज़, ऑडियो बुक्स, ये जो सारी चीज़ें उनको भेजी जाती है, ऐसे लोगों की संख्या है 220 इन लोगों को भेजी गई है हमारी संस्था की तरफ से। और उनमें से निन्यानवे लोगों ने उस ज़िंदगी की रोशनी के लिए कुछ मतलब मदद करने की कोशिश करी है, बाकी के लोगों ने अब तक की नहीं है। बाद में जब आप जो भी जानकारी अब अब मैं मतलब ऑडियो के ज़रिए भेजता हूँ, पहले वो लिख कर भेजता था, तो ऐसे तकरीबन 215 लोगों को जानकारी भेजी गई है। तो उसमें से 108 लोगों ने ज़िंदगी की रोशनी को मतलब कुछ योगदान किया है, बाकी के लोगों ने अब तक मतलब बाद में करेंगे वगैरह ऐसे कहा। बाद में इस महीने में जो भी मतलब रकम जमा हुई, जिन लोगों ने भी डोनेशन दिया या फिर जिन लोगों ने फ़ीस देकर इस संस्था के साथ जो जुड़े, तो उस पैसे का मतलब जो इस्तेमाल है वो किन किन लोगों को मदद करने के लिए किया, उसका मैं आपको जानकारी देता हूँ। तो सबसे पहले जो एक मैंने आपको पहले भी कहा था कि एक पश्चिम बंगाल की दीदी जी है, एक माता जी है, मतलब वो उनका बेटा और उनकी बहू एक एक मतलब इस दुनिया से चले गए, और उसके बाद उनके पोती को ही लेकर वो रहती है, और वो मतलब उनकी परिस्थिति बहुत ही ज़्यादा मतलब गरीब ऐसी है, तो जितना हो सके उनको पूरा महीने का हम राशन दे सके इतना मतलब उनको मदद की जा रही है कि पूरे महीने का मतलब कम से कम राशन उनके पास रहे, वो खा मतलब दो वक्त का वो खा पी सके। तो सबसे पहली मदद वो की गई है। बाद में एक दूसरी दीदी है, उनका मतलब हस्बैंड हाल ही में उनकी मृत्यु हो गई और उनको मतलब बहुत सारी मतलब चीज़ों का भी सामना करना पड़ रहा है। उन्होंने मुझे कहा कि थोड़े दिनों में मतलब कुछ नया जॉब वगैरह ढूंढ लेगी, क्योंकि उसके पिता मतलब पति ही उसका मतलब कमा कर वगैरह देते थे, लेकिन अभी उसके सामने ऐसी परिस्थिति आई है। और इनका मतलब सबसे बड़ी बात कि इनका खुद का भी घर नहीं था, तो उनके रेंट के लिए जितना हो सके मदद करने की कोशिश करी, क्योंकि मतलब एक तो इतना बड़ा दुख और उसमें एक अच्छी मतलब ठीक ठाक नौकरी मिलना ये भी बहुत मुश्किल है फ़िलहाल के दौर में। तो जितना हो सके रेंट के लिए उतना जिनका ज़िंदगी की रोशनी को हमें मतलब जितना पॉसिबल हुआ तो उतना उनको मदद करने की कोशिश करी। बाद में एक मैंने आपको कई बार भी कहा था कि पुणे का एक आश्रम है जो एक अनाथ आश्रम है, तो उस अनाथ आश्रम को भी कुछ राशि मतलब डोनेट की। उस आश्रम का आपको नाम मैं बताता हूँ, सरस्वती अनाथ शिक्षण आश्रम है, पुणे का है ये। तो वहाँ पर उनको कुछ रकम दी गई ताकि मतलब उन बच्चों को थोड़ी सी मदद मिल सके। उसके बाद एक आसाम की दीदी है, उनका एक ग्रुप है, मतलब उनके जो नेबर्स वगैरह है उनका मिलकर एक ऐसा ग्रुप है और वो लोग कुछ सोशल एक्टिविटीज़ वगैरह बीच बीच में करते हैं, दो तीन महीने में एक बार वगैरह। तो उन्होंने मुझे ऐसे ही बोला था कुछ, और इन लोगों ने मतलब पहले ज़िंदगी की रोशनी को भी बहुत मदद की है। तो इस बार उनका एक मतलब इस तरीके से उन्होंने कहा था कि उनके जो एरिया है उसमें बहुत सारे लोगों को कोरोना हुआ था, तो ऐसे लोगों को उन लोगों ने जितना हो सके मदद करने की कोशिश करी। उन्होंने मुझे ये कहा था कि उनके दवाई के लिए और उसके साथ साथ उनको फल वगैरह देने के लिए वो कुछ एक्टिविटीज़ करने वाले हैं। तो ज़िंदगी की रोशनी की तरफ से उनको थोड़ी बहुत मदद करने की कोशिश करी ताकि मतलब हमसे भी उन सारे लोगों को कुछ मदद हो सके। और आखिर में एक मुंबई की दीदी है दोस्तों, उसका मतलब उसने ये कहा था कि डोनेशन उन्होंने भेजा था और उसने ये कहा था कि ये जो डोनेशन है वो किसी मतलब वृद्धाश्रम को या फिर जो बुज़ुर्ग लोग होते लोग होते हैं उनको उसके मतलब उसका कहीं ना कहीं सपना था कि मैं उनके लिए कुछ कर सकूँ। तो उस दीदी ने दोस्तों जो भी मदद करी थी ज़िंदगी की रोशनी को, तो उसने जिस तरीके से कहा था कि उसको ऐसे बुज़ुर्ग लोगों को मदद करनी थी, तो ऐसे एक आश्रम को मतलब मैंने जानकारी ली और उस आश्रम का नाम है आधारवड़ निराधार और अपंग महिला उत्कर्ष ट्रस्ट, इस तरीके से उसका नाम है। और वो मतलब वहाँ पर हमने डोनेट किया वो पैसे, क्योंकि मतलब उसको वो कहीं ना कहीं करना था। और इस तरीके से उसने ये कहा कि मतलब बहुत सारे मतलब सपने उसके थे जैसे बहुत सालों से, तो उसने कहा कि अब मैं थोड़ा सा मतलब उनको मदद करना चाहती हूँ और इससे सच में उसको भी बहुत खुशी मिली और उससे साथ साथ मुझे भी बहुत खुशी मिली कि मतलब किसी के वजह से मतलब हमारे भी हाथों से कुछ हो रहा है। तो ये सारे मतलब लेखा जोखा है कि हम जनवरी में क्या काम कर सके। इसके लिए मतलब जिन लोगों ने मदद करी है अब तक ज़िंदगी की रोशनी को, मैं सच में हाथ जोड़ के आपके मतलब मतलब मैं आपको क्या बोलूँ, आपके वजह से मतलब हम कुछ अच्छा कर पा रहे। हाँ, मुझे भी पता है कि दुनिया में बहुत ज़्यादा मतलब लोग हैं जिनको बहुत ज़रूरत है, लेकिन जितना हो सके हम ज़्यादा से ज़्यादा मतलब ऐसे लोगों तो वो मतलब मदद करने की हमेशा कोशिश करते रहेंगे जब तक हम हमें संभव है। और जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा मतलब हम लोगों तक पहुँचे और उनको हमारी थोड़ी बहुत मदद हो। और जैसे मतलब ईश्वर ने हमें मतलब अपने जीवन में जो भी अच्छे विचार दिए उसका हम और भी अच्छे मतलब कामों के लिए प्रयास करें। ऐसी जो चीज़ें होती है उससे सच में मन को वो एक सुकून मिलता है कि कहीं ना कहीं हम किसी के काम आ रहे हैं या फिर मतलब हमारी वजह से कोई थोड़ा सा दो मतलब निवाले खा सकता है या फिर उनको थोड़ी बहुत तो मतलब घर परिवार में उनके खुशियाँ आए। तो इस तरीके से ही ज़िंदगी की रोशनी ये मतलब आगे बढ़ रही है। ज़िंदगी की रोशनी आज भी बहुत लोग पूछते हैं कि आखिर क्या है, तो ये एक कंसल्टेंसी है। मैंने मतलब उस वक्त इसलिए इसको मतलब स्थापित करने की कोशिश करी थी कि जिन्होंने किसी अपने को खोया है उनको कुछ राहत मिले या फिर उनको मैं ज़्यादा से ज़्यादा मतलब नॉलेज दे देने की कोशिश कर सकूँ ताकि वो अपने दुख से बाहर निकले। या फिर ऐसे भी कुछ लोग होते हैं जो मतलब अपने जीवन से बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं तो उनको भी मदद मिल सके, तो इसलिए ये ज़िंदगी की रोशनी की शुरुआत हुई थी। इस रोशनी में मतलब जुड़ने के लिए पाँच सौ रुपये की फ़ीस रखी है और जो भी पाँच सौ रुपये देकर मतलब जुड़ेगा उसको ज़िंदगी की रोशनी की तरफ से तकरीबन सौ पीडीएफ किताबें, आजकल भी मतलब पीडीएफ किताबें बोले तो कुछ लोग मतलब उनको लगता है कि पेपर बुक्स, पीडीएफ किताबें मतलब जो ऐसी किताबें जो हम मोबाइल पर या फिर कंप्यूटर पर या फिर लैपटॉप पर पढ़ सकते हैं, ऐसी किताबें।
और ये किताबें आप ऑडियो बुक की तरह भी सुन सकते हैं, वो कैसे सुनना है वो भी मैं आपको वीडियो उसके भेज दूंगा। और उसके साथ साथ तकरीबन पाँच पास्ट लाइफ रिग्रेशन के लिए ऑडियोज़, पाँच मेडिटेशन के लिए ऑडियोज़ और दस ऑडियो बुक्स, ये सारा जो डेटा है वो कौन सी किताबें भेजी जाएंगी, ऑडियो बुक्स कौन सी होगी, तो ये आप चाहे तो ऐसे ही मतलब जानकारी के लिए भी आप पूछ सकते हैं व्हाट्सअप पर। व्हाट्सअप नंबर आपको आखिर में आ जाएगा इस वीडियो के या फिर डिस्क्रिप्शन में भी होगा। तो आप ज़रूर जुड़ेंगे तो मतलब आपकी जो फीस होगी उसका इस्तेमाल ऐसे ही ज़रूरतमंद लोगों के लिए होगा। और आपको जितना हो सके ज़िंदगी की रोशनी में मैं और भी चीज़ें हमेशा ऐड करने की कोशिश करूंगा। जैसे ऑडियो बुक्स जो है वो पहले नहीं दिए जाते थे, लेकिन अभी वो उसमें ऐड किए हैं। तो ऐसी चीज़ें और भी भविष्य में कुछ ऐड की तो आपको वो फ्री ऑफ कॉस्ट भेजी जाएंगी जो सभासद होंगे उनके लिए। तो इस तरीके से ज़िंदगी की जो रोशनी है वो काम कर रही है और उसका जो मतलब जो फंड आ रहा है तो इसका इस्तेमाल ऐसे ज़रूरतमंद लोगों के लिए हर महीने किया जा रहा है। और जैसे मैंने आपको पहले भी कहा था कि हमेशा ही हम बातों से या फिर विचारों से मतलब मदद करना ये भी ठीक है, लेकिन हमेशा ही वो पूरा नहीं होता, मतलब उनके लिए वो इनफ नहीं होता। तो इसलिए जैसे वो बंगाल की दीदी का मैंने आपको बोला, माता जी का, जिनका कोई भी अब नहीं है जो उनको मदद कर सके, उनके घर में लाइट भी नहीं है, तो हो सके तो उतना मतलब राशन का खर्चा मतलब इतना ये संस्था कर रही है। तो अगर आपको ठीक लगे तो आप ज़रूर इस संस्था में भी मतलब कुछ अपना योगदान कर सकते हैं। तो इससे क्या होगा कि ऐसे लोगों को भी ज़्यादा से ज़्यादा मदद मिलेगी। और जितना हो सके मुझे जितना भी नॉलेज है मैं मतलब मतलब ज़रूर वीडियो के सहारे या फिर व्हाट्सअप के आपको ज़रूर मतलब उसका जवाब देने की हमेशा कोशिश करूँगा। तो दोस्तों ये सारी बातें आपको कहनी थी। मैं आखिर में मतलब आपको यही कहता हूँ कि आपने मतलब जो भी मदद की है उसके लिए सचमुच आपका ईश्वर मतलब हमेशा खुश रहे रखे आपको और आपके जीवन के सारे सपने पूरे हो और ईश्वर हमेशा और हमेशा आपके और आपके परिवार को खुश रखे दोस्तों। तो दोस्तों हम अपने अगले वीडियो में किसी नए विषय को लेकर मिलेंगे। तब तक आप अपना अपने परिवार का ख्याल रखना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।